हेलो एवरीवन, आज हम देखेंगे बौद्ध धर्म और जैन धर्म से जितने भी आपके क्वेश्चन बनते हैं सभी करेंगे, ठीक है। चलते हैं क्वेश्चन की ओर। देखिए पहला क्वेश्चन आपका, गौतम बुद्ध का जन्म बताइए कहाँ हुआ था? तो कहाँ हुआ था वो? लुम्बिनी में, ठीक है। ऑप्शन नंबर सी राइट होगा। नेक्स्ट देखो, देखिए नेक्स्ट आपका, बुद्ध शब्द का तात्पर्य होता है, बताइए जो बुद्ध शब्द है उसका तात्पर्य क्या है? तो उसका क्या है? एक ज्ञान संपन्न व्यक्ति, ठीक है, ऑप्शन नंबर सी। बुद्ध का क्या अर्थ होता है? जिसे पूर्ण ज्ञान हुआ हो, ठीक है। देखिए क्वेश्चन नंबर थर्ड है, गौतम बुद्ध की मृत्यु कहाँ हुई? बताइए कहाँ हुई? लुम्बिनी में हुई, श्रावस्ती में हुई, कुशीनगर या बोधगया? तो कहाँ हुई थी? कुशीनगर में, ठीक है, ऑप्शन नंबर सी राइट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, गौतम बुद्ध के संबंध में सभी सही हैं सिवाय एक के, बताइए सिर्फ एक गलत है, वो आपको फाइंड आउट करना है। उनका जन्म लुम्बिनी में हुआ था, ये भी सही है। उनकी मृत्यु कुशीनगर में हुई, ये भी सही है। उन्हें ज्ञान की प्राप्ति बोध गया में हुई थी, ये भी सही है। उन्हें ज्ञान की प्राप्ति राजगृह में हुई थी, नहीं, ये नहीं है, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर डी इसका राइट होगा, ठीक है। सभी सही हैं सिवाय एक के, तो कौन सा सही नहीं है आपका? डी सही नहीं है, ठीक है। नेक्स्ट देखिए पांचवा क्वेश्चन आपका, गौतम बुद्ध को कौन सी जगह ब्रह्म ज्ञान प्राप्त हुआ? बताइए कौन सी जगह ब्रह्म ज्ञान प्राप्त हुआ? तो ज्ञान ज्ञान की प्राप्ति कहाँ हुई थी? बोध गया में, ठीक है, ऑप्शन नंबर बी राइट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन है आपका, भगवान बुद्ध ने अपना प्रथम उपदेश कहाँ दिया था? ठीक है, देखिए बहुत बार क्वेश्चन पूछा गया है ये, तो कहाँ दिया था? सारनाथ में, ठीक है, ऑप्शन नंबर सी राइट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, ठीक है, देखो नेक्स्ट क्वेश्चन आपका, जातक पवित्र ग्रंथ है, बताइए जातक पवित्र ग्रंथ किसका है? तो किसका है वो? बौद्धों का पवित्र ग्रंथ है, ठीक है, ऑप्शन नंबर सी राइट हो जाएगा। नेक्स्ट देखो, नेक्स्ट आपका, बौद्ध धर्म के प्रचार प्रसार के लिए कौन सी भाषा प्रयोग की गई थी? बताइए कौन सी की गई थी? तो कौन सी वो? पाली भाषा थी, ठीक है, ऑप्शन नंबर थर्ड राइट हो जाएगा। नेक्स्ट देखो क्वेश्चन आपका, त्रिपिटक बताइए कौन से धर्म का धार्मिक ग्रंथ है? तो किसका है वो त्रिपिटक? बौद्ध धर्म का, ठीक है। जातक भी और त्रिपिटक कौन से हैं? बौद्ध धर्म के, ठीक है, ऑप्शन नंबर सी राइट हो जाएगा। देखिए क्वेश्चन नंबर दस, क्वेश्चन आपका, बुद्ध के उपदेशों का संग्रह है, बताइए बुद्ध के उपदेशों का संग्रह किसमें है? तो किसमें है वो? सुत्त पिटक में, ठीक है, ऑप्शन नंबर सेकंड। नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट आपका, बौद्ध शिक्षा का वर्णन निम्नलिखित में से किसमें है? बताइए किसमें है वो? त्रिपिटक में है, ठीक है। नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट आपका, निम्नलिखित में से बुद्ध का समकालीन कौन था? बताइए बुद्ध का समकालीन कौन था? कौन था वो? कन्फ्यूशियस, ठीक है, ऑप्शन नंबर बी राइट हो जाएगा। नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट आपका, गौतम बुद्ध द्वारा भिक्षुणी संघ की स्थापना कहाँ की गई थी? बताइए कहाँ की गई थी? कहाँ की गई थी वो? वैशाली में, ठीक है, ऑप्शन नंबर सी राइट हो जाएगा। देखिए नेक्स्ट आपका, देखिए सांची किसकी कला व मूर्ति कला का निरूपण करता है? बताइए कौन से धर्म का करता है? तो किसका करता है वो? बौद्ध धर्म का। नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट आपका, बौद्ध स्मारक बौद्ध स्मारक स्तूप कहाँ बनाए जाते थे? कहाँ बनाए जाते थे बताइए। देखो, बुद्ध के अवशेषों पर, ये भी सही है। बुद्ध के जीवन से संबंधित स्थानों पर, ये भी सही है। संघ के प्रमुख सदस्यों के अवशेषों पर, ये भी सही है। बौद्ध मठों द्वारा अर्चना के स्थानों पर, ये भी सही है। यानी उपरोक्त सभी सही है, ठीक है। यानी ऑप्शन नंबर डी राइट हो जाएगा, ठीक है, इस ये डी होगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, बुद्ध के उपदेशों का मुख्य संबंध था, बताइए किससे था? तो किससे था वो? विचारों और चरित्र की शुद्धता से था, ठीक है, ऑप्शन नंबर ए राइट है। क्वेश्चन है आपका, कपिल वस्तु संबंधित है, बताइए कपिल वस्तु किससे संबंधित है? तो किससे हो? भगवान बुद्ध से, ठीक है। नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट आपका, चतुर्थ बौद्ध सम्मेलन किसके शासनकाल में हुआ था? बताइए, ठीक है, बताइए किसके में हुआ था वो? कनिष्क के में, ठीक है, ऑप्शन नंबर सी राइट होगा। नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट आपका, बौद्ध धर्म से संबंध अर्धगोलाकार अंत्येष्ट संबंधित या संबंधी टीले को क्या कहते हैं? बताइए, बताइए जो अर्धगोलाकार अंत्येष्ट संबंधी टीले होते हैं उनको क्या कहते हैं? क्या कहते हैं उनको? स्तूप कहते हैं, ठीक है। नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट आपका, आजीवक संप्रदाय के संस्थापक कौन थे? तो कौन थे वो? मक्खली गोसाल, ठीक है, ऑप्शन नंबर सी राइट हो जाएगा। नेक्स्ट आपका, जैन धर्म के प्रथम तीर्थंकर कौन थे? बताइए, प्रथम कौन थे? ऋषभ देव थे, ठीक है, ऑप्शन नंबर थर्ड राइट होगा। नेक्स्ट देखो, देखिए नेक्स्ट आपका, देखो, महावीर ने मैं निर्वाण प्राप्त किया था, बताइए किस ईस्वी में किया था? सॉरी, ईसा पूर्व में, ठीक है। तो किसमें? 527 ईसा पूर्व में निर्वाण प्राप्त किया था। नेक्स्ट, ये नेक्स्ट आपका, निम्नलिखित में से कौन जैन धर्म के असली संस्थापक माने जाते हैं? बताइए कौन माने जाते हैं? वर्धमान महावीर, ठीक है, ऑप्शन नंबर डी राइट हो जाएगा। नेक्स्ट देखो, देखिए नेक्स्ट आपका, महावीर का जन्म कहाँ हुआ था? तो कहाँ हुआ था वो? कुंडल ग्राम या वैशाली में, ठीक है, ऑप्शन नंबर सी राइट हो जाएगा। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, जैनवाद में पूर्ण ज्ञान को निम्न रूप से उल्लिखित किया गया। बताइए जैन धर्म में जब पूर्ण ज्ञान मिल जाता था उसको हम क्या बोलते थे? तो उसको क्या बोलते थे? कैवल्य, ठीक है, ऑप्शन नंबर सी। हम कैवल्य को क्या कह देते हैं? मोक्ष कह देते हैं, ठीक है, क्या? मोक्ष प्राप्ति, ठीक है, ऑप्शन नंबर सी राइट हो जाएगा। नेक्स्ट देखो, देखिए नेक्स्ट आपका, बुद्धवाद और जैनवाद आंदोलन आवश्यक रूप से निम्न निम्नलिखित के विरुद्ध थे। बताइए जो बुद्धवाद और जैनवाद थे किसके विरुद्ध थे? ठीक है, तो किसके थे वो? ब्राह्मणों के रिवाजों तथा औपचारिकताओं के, ठीक है, ऑप्शन नंबर बी राइट होगा, ठीक है। नेक्स्ट देखो, ये नेक्स्ट आपका, महावीर एवं बुद्ध दोनों ने किसके शासनकाल में उपदेश दिया था? बताइए, तो किसके शासन में दिया था? बिंबसार के में, ठीक है, ऑप्शन नंबर बी राइट है, ठीक है। लास्ट क्वेश्चन है आपका, निम्नलिखित में से बौद्ध धर्म एवं जैन धर्म पर्याय है, बताइए किससे है? ठीक है, तो दोनों धर्म में कॉमन क्या बात है? अहिंसा, ठीक है, ऑप्शन नंबर ए, ठीक है। Thank you, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।